नमस्कार मैं श्रीकान चोहान आप सबेका ट्रेक टॉक के पॉर्कास में स्वागत करता हूँ इशिन मार्केट्स में आज हम कुछ कमजोरी देख रहे हैं और उसका सबसे बड़ा रिजन यही है कि वापस से ट्रेजरी एस वेल एस जो डॉलर इंडेक्स है वहाँ पे हमने कु अच्छे खासी रिकावरी देखी लोवर लेवल से लेकिन अभी करेंटली अगर यह स्टॉक फ्यूचिस को देखे तो वहाँ पे कुछ मायूसी बनी हुई है और इसी वज़े से गिफ्ट निफ्टी भी 20-25 नीचे ट्रेड कर रहा है हम ब्राडर फॉर्मेशन को देखे तो सब्वार के दिन हमने अच्छे खासी एक हायर ओपनिंग देखी उसके बाद मार्केट ने अच्छा कासा मोमेंटम बिल्ट अप किया और इवेंचुली मार्केट ने 19,400 के लेवल को भी क्रॉस कर लिया लेकिन अगर इस ओवरॉल सेट अप को देखे तो हमें लगता है कि अ इन ताउजन फोरॉल से लेकर 550 के बीच निफ्टी के लिए मल्टीपल रिस्टंस हर्डल से और यह हर्डल्स बिकाज अफ मुविंग अबरेजिस है रिटरेस्में रेश्यों जाहिए 50 देज सिंपल मुविंग अवरेज 20 देज सिंपल मुविंग अबरेज इन सभी खा रिस इसी जोन में मार्केट के लिए है तो हमें लगता है कि इन लेवल्स के करीब कुछ प्रॉफिट टेकिंग बन सकती है तो इन लेवल्स में आप भी अपने वीक लॉंग पोजिशन को कम करके चल सकते हैं बड़ येस इनके सिब दर इनी करेक्शन अगर मार्केट में दूरिं इसी के साथ अगर हम बैंक निफ्टी को देखें तो बैंक निफ्टी में भी हमें लगता है कि जो एक ग्रैजूल अपवर्ड एक्टिविटी का ट्रेंड है वो कंटीनू हो सकता है 43,850 के करीब एक बड़ा रेजिस्टंस बैंक निफ्टी के लिए है प्रून लेवल्स के क 3-4 दिन के मुवमेट को देखें तो यह काफी कॉशियसली अपवर्ड एक्टिविटी में कनूर्ट हुआ है तो इसी कॉशियसनेस में अगर कोई भी निगेटिव रीजन अगर आते हैं तो फिर इसमें हम अच्छा कासा करेक्शन देखते हैं और इसी वज़े से हमें लगत हम अधर इंडाइसिस के अगर बात करें तो हमें लगता है कि IT कामपनीज में एक मोमेंटम मिसिंग है इवन दो कि हमने उनमें कुछ स्टॉक्स में अच्छे खासी अक्टिविटी देखी लोड लेवल से रिकवरी देखी है में कुछ अपवर्ड ट्रेंड बना हुआ है ले it is better to stay away but अगर हम आज चाइना के specific economy data को देखे तो वहाँ पे आज trade data के numbers आने वाले है और इसी वज़े से वहाँ पे हमें लगता है कि कुछ metals and mining companies में तेजी बन सकती है जिसका effect बाकी world markets में भी आ सकता है तो हमें लगता है कि आज के दिन में कुछ steel as well as metals and mining के companies में pressure तेजी ब power as well as JSW steel पे ध्यान रखें और साथ ही साथ हमें लगता है कि NMDC और GMDC पे भी हमें खासा focus करना जरूरी है तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही आप सभी से मैं आज के लिए विदा लेता हूँ आपका दिन मंगल में रहे धन्यवाद